ये इंडिया की आखरी ओडियाई सिरीज है और औसेलिया ने इंडिया को काटी की टकर देते हुए सिरीज दो दो से बराबर कर लिए इसकी उमीद हैर टीम इंडिया को भी नहीं थी इसलिए उन्होंने धोनी को चौथे और पांचे वंडे के लिए आराम दे दिया पर चौथे वंडे में जिस तरह की कीपिंग हुई है उससे सब को पता चल गया कि इस टीम को वर्ल्ड कप में धोनी की कितनी जरूरत है और एक यह है रिशब पंत धोनी की चाइनीज मार्केट वाली कॉपी चले तो चान तक ना चले तो शाम तक इन सापजादे का कुछ ऐसा कहना है हाँ भाई देखा माही भाई ने क्या पूरे इंडिया ने देखा जो स्टंपिंग छोड के मैच को मस्त गिस्टरब करके उस्सिलिया को थमाया है इसके लिए जंता माफ नहीं करेगी शिखर धवन के पिछले ओडियाई से पहले के पांच ओडियाई मैचेज में स्कोर से 21, शुर्निया, 6, 13 और 28 ये देखने के बाद विराड कोली ने उससे पूछी लिया लेकिन धवन को ना ये बात दिल पे लग गए और फाइनली उन्होंने एक सेंचुरी ठोकी दी ये देखके कोली इतना खुश हुए कि धवन के साथ बैठे बैठे ही नाच गाना शुरू कर दिया उसी समय अंबती राइडू सामने आगा और विराड से बोला चिखू तो टेंसन ना ले मैं सारे बैठिंग रिकर्ट्स लाइन से तोड़ दूगा लाइन से ठाक हाल फिलाल जैसा उनका फॉर्म चल रहा है वो देखकर विराड मस इतना ही कह पाए इस दूसरे ओडिया इमें जैसा प्रदर्शन विजए शंकर ने भिखाया उससे अव कुछ प्लियर्स की व्ल्ड कप की टिकेट खट्रे मैं लग रही है और विराड के मन में उसके लिए प्यार देखके हमारे कुंफु पांडे कुछ अब ही टेंशन में आगे फुल देख जितो अब अब इस नहीं हो रहा है अब तो हाल इसा हो गया कि कोई भी दिक्कत आती है तो कोली बुमरा को एक इसारा करता है और ऐसा कुछ हो जाता है अच्छा जो हुआ सो हुआ लेकिन सिरीज जीतने के लिए भारत का पलड़ा अभी भारी लग रहा है पर ये बात होता है कि इस उस्ट्रियन टीम को हलके में नहीं ले सकते गुरू तो वर्ल्ड कप की तैयारिय बलगभग पूरी हो गए और आप कॉमेंट्स में हमें ये बताइए कि क्या ये इंडियन टीम तीसरा विश्वकप जीत के घर ला सकती है